हलो गाइज, वेलकम टू पूरी पड़ाई तो आज हम दिखेंग कि HTML horizontal rule क्या होता है HTML horizontal rule horizontal rule मतलब कि horizontal आपको अगर एक line खेच नहीं है अपनी web page पे तो आपको एक horizontal rule लगाना पड़ेगा वो कि कैसे लगा सकते हैं HR आपका tag होता है HR horizontal rule tag create a horizontal line in a HTML web page HR element can be used to separate the content अभी आपको content को separate करना है जैसी कि मैं आपको एक example देता हूँ यह आपकी एक website है पूरी पड़ाई पूरी पड़ाई में आप देख सकते हैं यहाँ पर कि जब यह courses लिखे आ रहे हैं courses के नीचे आपको faculty दिख रहा है तो courses और faculty इननों के बीच में एक line दिख रही होगी आपको तो यह जो line है वो HR tag से बनी हुई है और यह line हम use करके देखेंगे कैसे हम HR tag से बनाए सकते हैं इसके लिए अपने notepad में जाएंगे notepad में हमारे पास h1 tag हमने already पढ़ रखा है h1, h1 paragraph tag यह समने already पढ़ रखेंगे अगर ऐसे हम save करने के कोशिश करेंगे save as करेंगे html example html test 5.html कुछ भी यूज़ कर सकते है .html बस लगाना बहुत ज़रूर है तो इसे save करेंगे save करने के बाद सेफ करने के बाद हम अगर इसे run करा नेगोशिश करेंगे html example html 5 अगर सेफ कर रहा था इसको हम google chrome में अगर open करेंगे तो google chrome में आपको कैसे दिख रहा है google chrome में आपका this is a heading 1 इसके बाद ता है अगर आप 1 अगर आप इन दोनों के बीच में यह दोनों definition है इन दोनों के बीच में अगर आप एक line कीचना चाहते हैं तो यह line आप कैसे कीचेंगे hr tag लगा के तो इसको क्या करेंगे हम इसके बीच में इन दोनों के बीच में आप hr tag लगाएंगे सबसे पहले आप लगाएंगे hr tag इसके बाद लगाएंगे back forward slash ठीक है तो यह आपका syntax है लिखने का तरीका इससे control s करेंगे इससे आप यहां से भी save कर सकते हैं save करने के बाद अगर आप browser पर जाएंगे इससे अगर reload करेंगे क्योंकि हमने save कर दिया यहां पर आप line देख सकते हैं आप line केच गई है जैसे कि आपका यहां पर line है वैसी आपकी आपर line देख केच गई है और जैसे हम directly एक about us पे जैसे इन दोलों की बीच में अगर आपको line केच नहीं है तो मैं क्या करता हूँ about us को मैं copy करता हूँ एक practical example है मैं इसे convert करने के निगोशिश करते हैं इसके बाद हम इसे भी copy कर लेते हैं control हम C से copy कर रहे है control V से paste कर रहे है ठीक है vision and goal copy हमने copy कर लिया इसे हम copy कर लेते हैं उसे यहां पर paste कर लेते हैं ठीक है और इसके बाद यह हमारा एक copy हो गया control V से paste हो गया ठीक है अभी आप देख सकते हैं कि एक website में convert हो रहा है दीरे दीरे करके और इसे हमने save कर दिया है already save करने के बाद इसे reload करेंगे good very good now is looking very good तो अब आपका एक about us और vision goal का page बन गया और यह separate भी हो सकता है HR tag से तो HR tag की यह खूभी है कि यह आपका एक line बना देगा जिससे कि आप separate कर सकते हैं अपने contents को so thank you guys meet me on our next video तब तक के लिए good bye your feedback is valuable for all so please comment like and share with your friends thank you